प्रूसर बताइए यह जो आज स्ट्रेस भढ़ रहा है स्टुडेंस के अंदर एक्जाम का जो भूबिया है तो क्यों है इसके आजकर के मावोल में अधीक्तम बच्चे वह अभी बाव नहीं दोनों ही बहुत ही तनाव को क्योंकि यह प्रिश्या की गड़ी विशेशकर हो बच्चे जिनकी उमर 13 साल से और पोलेज लेवल की है वो बच्चे पुर्वा अभीभाव दोनों एक ही चिंक्या में डूबे हुए है किस तरह से एक्जाम में उनकी प्रभूर्मेंस बैस्ट हो क्या वो स्क्योरिंग कर पढ़ेंगे और किस चेदर में अपना पैस्ट देपाइगे इस तनाव को निस्थिति में बच्चों के लिए ही नहीं किसी के लिए भी अपना बैस्ट पफॉंग देना पोसीबल नहीं चरह सोचिए आप उस तनाव आप अपने ओफिस में काम कर र परिक्ष्या के टाइम पर तनाव आना लाजमी है थोड़ा तनाव बच्चे को मोटिमेट करता है आगे बढ़ने के लिए वहीं इसकी अधिक्ता उसकी परफॉर्पोर्मेंस प्रोटेक्टिव्टी और क्रिव्टिव्टी को मार देती प्रिक्ष्या में तनाव के कारण जो स्टूडेंट्स पूरी मेहनत करने के बावजूद भी वह अपने अनुकुल प्रीनाम नहीं ले पाता और उसे अपने भविश्ये में अंधकार आने का डर रहता है आईए दोस्तों समझते हैं कि तनाव होता है तनाव एक मनस्थिती में उपजा हुआ विकार मनस्थिती में state of mind मनस्थिती और प्रिश्थिती में एक ऐसंतुनन और ऐसामंज़स से के कारण तनाव उत्पर होता है तनाव एक जोंद है जो मन और भावनाओं के बीच एक गहरी दरार पैदा है तनाव अन्य विकारों मनों विकारों का प्रवेश द्वार है इसे मन ऐस्यां भावना अस्थिर और आपका सरीर ऐस स्वस्थिता आपका अनुभव करता है ऐसी स्वस्थिति में हमारी कार्य सब्ता परभावित होती है और हमारी सारेरी मान से ग्रोथ पे इसका इफेक्ट पड़ता है सर अपने बताया कि स्ट्रेस होता करें तो उनके मूल कार्म को जानना जाला जरूरी है ताकि हम सही दिसा में कदम उठा कर उनका उप्यूक्त उपचार कर सके जब भी किसी स्टूडेंट या पैरेंट से मिलकर हमने स्ट्रेस की कारणों को जानने की कोशिस की तो कुछ बेसिक से कारण ही सामने आई जिसमें सबसे पहला है पैरेंट्स का बैतर प्रिणाम के लिये दावागव दोस्तों करने चाहता है उसका बच्चा अच्छे से बड़े अच्छे मांस ले अच्छे स्कोलेज में उसका इडिशन हो उसी अच्छे विशे मिले और वो अपने चीम में प्रूश लें और उसक दूसरा है बच्चों के एक्जाम के लिए अच्छा प्रिक्षा की घड़ी आती है तो वह पढ़ने लगते हैं तब उन्हें अपना अपनी पढ़ाई एक विशाल चर्टान की तरह नजर आती है और एक्जाम हर समय उसके नजदीक आता जाएं जिसमें उसका तनाव मयाना सावभवी नेक्स्ट गंदार है अच्छे नमरों की का दबाव कुछ बच्चे जो अच्छी पढ़ाई करते हैं व तो जब वो अपने आपको इंप्रूम नहीं कर पाते तो वो उसे तनाव में दखते हैं एक बहुत बड़ा कारण यह भी रहा है कि कुछ जाने और रंजाने में उनके टीचर्स और उनके पैरेंट्स कुछ गलत गलीफ ले देते हैं जैसे कह दिया जाता है कि आपको तो या जान ही लिया को नहीं कर सकता है तो वो उसको करने में कितना एक पाता है आपकी डिस्टोटीड सेल्फ इमेज साइक्लोजिक सब्बेज कहती है सब कि पहले दस सालों में ही एक बच्चे की सेल्फ इमेज को अगर आप किसी बच्चे से कहते हैं कि आपने टोप किया क्लास में मैं कहां इस वो अपने आपको लाइख ही नहीं समझ रहा उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट के लिए तो एक सेल्फ इमेज का इस्टोट होना बहुत बड़ा कारण है जो बहुत पनाव है एक और रहा है बढ जो है आउट कम का कृणियर ना हो ना हुए आप देखते हैं कि आज बच्चे लगा तक जो भी बच्चे पढ़ रहे हैं उनसे पुछो कि क्यों पढ़ रहे हैं यह भी नहीं पाब वो सिर्फ रहे हैं तो यह माता पितान है प्रीज दीओ रहे हैं हम सब ने उसको बताया कि कैसे पढ़ना है लेकिन क्या किसी स्टेज पे अध्यापगण या अभीभावगण किसी ने भी ये बताया कि क्यों पढ़ना है और वो उस पढ़ाई को अपना काम ना समझने की वज़े से वो उसको बोज समझता और बोज एक टेंशन एक तनाव देगी तो अभी बहाव किसे पैचान की कि इसकी जो लक्षन सारे और मानुशी को दोनों सिटेट में दिखाई लेते हैं लक्षन नहीं लगाता ना पॉना नमा पाचन सब्सक्रित हो और अपने आपको बेचेन रहना ठीक से दिखना पाना कुछ याद नहीं कर पाना जैसे सारीरी क्लक्षन में मांसीक लक्षन में आते हैं कि वो पठाई में मन ना लगना टीवी वे फ्रॉन पर ज्यादा बीजिए रहना और जित्ती या चिर्चला सभाव दो जाना हतास होना और आक्रोज से भरे रहे रहे हैं और खाने की आपतों में बदलाव देखा जाता है बच्चा अकेला रहना मै आपने लक्षन भी बता लिए और तो सबसे जरूरी चीज़ कि इसके उपचार कैसे किया साई तो उपचार भी आप दर्सकों को बते हैं तो हमीं लक्षन कारण मिले देख उन्हीं पर हमें करते हैं सबसे पहला था पैरेंट्स का दवाब दोस्तों आप सभी पैरेंट्स को सबस्तों में कहना चाहूंगा कि आपके कहावत सुनी होगी और मानते भी होंगे कि परतंच्या को जितना टाइट करेंगे तो धनुस उतने ही दूर अपने तीर को फेकने के चकर में परतंच्या को इतना टाइट ना करें कि धनुसी डूप जाए कि आपने बच्चे को अंकंडिशनल लव दें मैं आप सभी पैरेंट्स से और जो भी देख रहे हैं इस एक बात पूछना चाहता हूं याद करके देखिए कि आपने बच्चे को लास्ट टाइम कब गले लगाएगा कब आपने उससे आई लगी कहा तो आज आज एक कोशिस कीजिएगा आज अपने बच्चे को एक बार गले लगाएगा और फिर कीजिएगा कि उसमें कितने बदलावागा दूसरा है एक्जाम के लिए त्यार ना होना मैं उन विद्यार्थियों को एक बार बताना चाहूंगा जिन्होंने अपने आपको खेल जी हाँ थोड़ा थोड़ा करके आप चंस में यदि अपने स्टेवस को बाढ़ते हैं तो आप इसको पूला कर सकते हैं लगाता स्टड़ी आप एक लेसिन पढ़ें लेकिन रोज पढ़ें प्यूंकि जब तक आपके आप नीमत के मुच्चे ना करेंगे तब तक आप आग कि आप अपने दोस्ते हैं या आप किसी भी हीरो को रोल मुड़मानते हैं तो अपने मां के पास आए तो आप की जगह ले सकता है आप ही अपने मां के लिए डाइमेंड हो और आप अपने ही यूनिवर्स में आप जैसा दूसरा कोई नहीं ही तो आप अपने आप से जब आप अपने आप से कंपिटिशन करने लगोगे तो आप पाओगे कि आप हर रोज सीख रहे हैं आप जितनी में सीखिए और आगे बढ़िए आप कभी भी तनाव में नहीं एक तासर गलत ब्ली जाने और अंजाने भी हमारे पैरेंट्स ने कुछ गलत ब्ली द्रमे दे बॉफ निएतो लोगे का क idealist देखता कि रॉकर नैंस तो बताया कि जब ये चोटा था था तब तब इसके पैशिक बाने और तब इसे तोड़ने की प्रियास किये लेकिन उस वक्त यह तोड़ने में एसमर्ड बन गया कि यह इसे नहीं तोड़ सकता तो आप इसको चाहिए है आप पीजे किसी छोटी रसी से भी मांदो के विए नहीं तो रपाएगा दोस्तों उसी हाथी की तरहे आपको गलत विफ ने बान्ध रखा है हापको किसी टीचर ने कहा दिया क्यां कर दिशन नहीं करते और आप इसे मां लिया एक बार अपनी ताकर लगा करें देखो आप उस हर मंज़र को पासकते हूं जिसको आप चाहते हैं इसके लिए NLP में हमारे पास Neuro Linguistic Programming में ऐसी टेखनिक्स हैं जो आपको चंद मिंटों में इसे चुपतारा पासकते हैं हमारे सेमिनार्स होते हैं आपके सीडीज में अगर आप हमारे लाइब सेमिनार्स जॉइन करते हैं तो आपको एक्च्वल में जो यह NLPT जो प्रैक्सरसाइज हैं वो प्रैक्टिकल लेने की लिए तो थेरिटिकल नहीं है कि मैं यहां से समझाओ को उनकी समझने आ जा है वो इस तरह आज अगर आप अपनी रसी को नहीं तो आप हमेंसे उस हाथी की तरह बंदे रह जाएंगे यदि आपने अपने प्लीज को तोड़ना सुकू कर दिया जो आपको बांदे बैठके हुए हैं तो आप आगे बढ़ जाएगे नेक्स्ट है सर्फ डिस्टोर्टीड सेल इमेज हर फिल्ड में अपनी इमेज काम आती है जब तक आप विश्वास नहीं करते कि आप कर सकते हैं आपने इमेज को ही छोटा मान रखता है तो आप अपने आपको आगे भी बढ़ा पाते जिसकी वज़े से कि आपकी काम करने में आपका दिल नहीं लगता आप पढ़ने लगते हैं तो भूंत को कुछ TU समझते हैं तो आप पढ़ेंगे कैसे इसके लिए भी इमेज को इंडू करना बच्छों के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है और एनेक्टी इमेज को करने में है और यह सेल्फेमेयज उमर भर काम आती है चाहिए आप इजुकेशन में हो चाहिए आप बिजनस में हूँ तो दोस्तो आप अपनी सेल्फेमेयज को इंप्रू करके हर फिल्ट में आपने आपको एक्सल कर जब जब तक हम बच्चों को यह नहीं बताएंगे कि उनका टार्गेट क्या है उनका प्रजट्स क्या है आप हम सिर्फ उनको टास्क ओरियंटीड बना रहे हैं हम उन्हें आउटकम के बारे में बता ही नहीं दे जरा सोचिए कि आप सब लोग जाए श्कुलेंट्स देख रहे हैं और चाहे अभीवा हो गुगल मैप से जो आप रस्ता पूछने लगते हैं यह दो चीज़े आप से पूछता है पहली यह पुछता है कि आप कहां है आपकी प्रेजेंट स्टेटल और दूसरा यह कि आपको जाना करना है यानि कि आप कहां है और आपको कहां जाना है यह दोनों चीज़े आपको पता हम लिए जब तक आपने नहीं पता कि आपको कहां जाना है आप पही जाए नहीं सक्क आज ज्यादा कर स्टुडेंट्स का यही स्टेटस है, they don't have their outcomes, उनको यह पता निक जाना कहा है, उनका वही हाल हो रहा है, कि आज वो यहां से रेक्वेस्टेशन पहुंसते हैं, और वहां से प्रेंट आप दिखाई देती है, सजी तजी कुछ दूर चले के बार में कुसरी ट जाना धाता है, जाना तो फिर वो चैनल से धेली वापस आते हैं, यर दे उसको शुरू से ही ईपता होगा धेली जाना थेख़ाऊ है कि आज हमारे से ब्लेंट्स को यह नहीं बता कुन का जाना है जो क्या चाहिए हो को पहले चीज़. और सर्फ दूर्सन सब्सक्त्पा है है कि उनको ये क्यों चाहिए ये लिन को अगर उनको क्या चाहिए और क्यों चाहिए तो ना तो तनाव में आएगे बल्कि वो हमेसे आपने आपको आगे बढ़ता हुआ करें हर वक्त उनका कदम आगे की और अगरसर होगा और हर कदम बढ़ता कदम उनकी मंजीर को तो यह सब कारण है यह तरीके हैं जिनसे वो स्ट्रेस से बाहर हमारी वक्षोप से रीप्रोग्राम यो माइंड को सक्सेस बिजनस एंड है उनको जोइन कर सकते हैं अभी करते हैं स्ट्रेस और गॉर्प्रेट जगत पर इन से रिलेटीड किसी भी तरह का आपका कोई शवाल हो तो आप इन कमेंट्स बोक्स में छोट सकते हैं आगली सेसर में मैं आपके इसके कमेंट्स बोक्स में दिएगे तुसनों का रिप्लाई देने की कोशिश करूँग करते हैं